हेलो नीट एस्पिरेंट, आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट, यूपी आयुष की काउंसलिंग का शेड्यूल जो है वो रिपब्लिश किया गया है, फिर से संशोधित समय सारणी रिलीज़ किया गया है। जो लोग अभी तक अपडेट नहीं थे उसके उसको मैं बता दूं, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हो ऑनलाइन registration करने की जो डेट है और डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जो डेट है वो 25 से लेकर 28 तारीख तक है। 4 दिन का टाइम है टोटल। और सिक्योरिटी अमाउंट जो सबमिट करने होंगे वो आपका 25 तारीख से लेकर 28 तारीख तक आपको करने होंगे, मतलब सेम डेट रहने वाला है, मतलब जिस दिन से आप registration करेंगे उसी दिन को आपको सबमिट, सिक्योरिटी अमाउंट भी सबमिट करने होंगे। उसके बाद आपका ऑनलाइन फिजिकल ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट का, वो आपका 26 तारीख से लेकर 29 तारीख तक होने वाला हो और 1 बजे तक आपका वेरिफिकेशन होगा, ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा। ऑनलाइन वेरिफिकेशन होने के बाद आपका एक मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, वो 29 तारीख को आने वाला है। और ऑनलाइन चॉइस फिलिंग जो होने वाला है आपका 30 तारीख से लेकर 2 तारीख तक 11 बजे, मतलब 12 बजे तक, रात के 12 बजे तक रहने वाला है। यहाँ पे भी 3 दिन का टाइम दे रखा है। अंतिम जो सीट आवंटन तिथि होगी, सूची होगी, यहाँ पर सीट अलॉटमेंट लेटर जो निकलेगा वो 3 तारीख को निकलने वाला है। Nodal Centre पे आपको जाना पड़ेगा, वो 4 तारीख से लेकर 7 तारीख तक जाना पड़ेगा। ये 4 दिन का टाइम दे रखा है। अलॉटमेंट लेटर आपको डाउनलोड करना है, वो आपको 4 तारीख से लेकर 9 तारीख तक डाउनलोड, डाउनलोड करने की ऑप्शन आएगा। और जिस कॉलेज में भी प्रवेश करना चाहता है वो उसकी जो तिथि होगी वो अंतिम तिथि वो 9 तारीख तक रहने वाली है। तो ये सारा डेट आपको दिखाई दे रहा है। बाकी को आप अपग्रेडेशन करना होगा, Nodal Centre पे फिर से वेरिफिकेशन, अपग्रेडेड कॉलेज में रिपोर्ट करना है, ये सारा डेट आप देख सकते हो। आपको मैं एक चीज़ इंपॉर्टेंट बता दूं, Nodal Centre पे आपको जाना पड़ेगा। जो Nodal Centre है वो आपका राजकीय national homeopathic medical college and Hahnemann Chaura, Virajkhand, Gomti Nagar. यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। तो मैं आपको ये बता दूं कि आपको Nodal Centre कब जाने पड़ेंगे। अच्छा, Nodal Centre पे बुलाने की जो तिथि होती है तो वो कैसे बुलाया जाता है मैं आपको बता दूं, एक लाख एक से लेकर 4 लाख तक के बच्चों को फर्स्ट डे बुलाया जाएगा, 4 तारीख को बुलाया जाएगा। उसके बाद सेकेंड डे आपको 4 लाख से लेकर 8 लाख तक के बच्चों को सेकेंड डे बुलाया जाएगा, मतलब 5 तारीख को। पाँच, पाँच लाख से लेकर 4 लाख से लेकर 8 लाख तक के बच्चों को सेकेंड डे बुलाया जाएगा 5 तारीख को। और उसके बाद जो 8 लाख से बाकी है जितने भी बच्चे क्वालिफाइड बच्चे हैं वो 6 तारीख को जाएंगे। बाकी जिसका भी 4, 5 और 6 को छूट गया है वो 7 तारीख को जाके अपना वेरिफिकेशन करवा सकता है। ये आपका पूरा जो है इस तरह का मतलब रूल के अकॉर्डिंग चलता है। फिर भी वहाँ पे भी लिखा होगा आपको, अलॉटमेंट लेटर पे भी लिखा होगा आपको कब कितने बजे जाना पड़ेगा। देखिए टाइमिंग दे रखा होगा उसमें कि आपको 2 बजे जाना है, किसी को 11 बजे पहुँच बुलाएगा, किसी को 8 बजे बुलाएगा, 9 बजे, सॉरी 9 बजे से नौ, नौ बजे के बाद ही बुलाएगा, क्योंकि यहाँ पर टाइमिंग दे रखा है 9 बजे Nodal Centre पे जाने की जो तिथि होगी नौ, नौ बजे से स्टार्ट होगा और रात और शाम के 5 बजे तक चलने वाला है।
तो ये अपडेट आपको देना था, इंपॉर्टेंट अपडेट था। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी इसी तरह का अपडेट के साथ। अगर चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। Okay guys, bye.